ओम श्यान्ती 22 सितंबर 2024 के अव्यक्त महवाक्या पहले एक नजर मुरली के मुख्य पोइंट्स पर बाप दादा ने कहा हर एक ब्राह्मन बच्चे को परमात्म सनहे की शक्ती ने बाप का बनाया है। यह सनहे की शक्ती हर परिस्थिती में सहज अनुभव कराती हैं मेहनत नहीं करने पड़ती इसलिए सदा सनहे के सागर में समाय रहू यह सनहे एक छत्र चाया है जिसके अंदर माया की कोई भी परचाई नहीं पड़ सकती। फिर बाबा ने कहा अब व्यर्थ का समाप्ती समारहो मनाओ क्योंकि व्यर्थ कभी समर्थ बनने नहीं देगा। जब तक आप निमित बने हुए बच्चे समर्थ नहीं बन जाते। तब तक विश्व की आत्माओं को समर्थी कैसे मिले। तुम्हें सब पुकार रहे हैं। हे मुक्तिदाता के बच्चे मास्टर मुक्तिदाता हमें मुक्ति दो। विश्व की आत्माओं के मुक्तिदाता बनने से तुम स्वियम की छोटी-छोटी बातों से स्वत्य मुक्त हो जाएंगे। लास्ट में बाबा ने कहा आप बच्चों को ब्रह्मा बाप ने जो तीन शब्दों की शिक्षा दी हैं। निराकारी, निर्विकारी और निरहंकारी। अब इन तीनों शब्दों के शिक्षा स्वरूप बनो। अर्थात मनसा में निराकारी, वाचा में निरहंकारी और कर्मना में निर्विकारी बनो। सारे दिन में बार-बार यही अभ्यास करते रहो। अभी-भी साकार स्वरूप में आए और अगले ही सेकिंड निराकारी स्वरूप में सित्त हो गए। कारे करते समय भी बीच बीच में देह भान से न्यारे निराकारी स्वरूप में सित्त होने का अभ्यास करो। और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से। अब बच्चों से मिलने के लिए आए हैं। आज विशेस चारों और के बच्चों में सनह की लहर लहरा रही है। विशेस ब्रह्मा बाप के सनह की यादों में समाय हुए हैं। यह सनह हर बच्चे के इस जीवन का वर्दान है। परमात्म सनह ने ही आप सब को नई जीवन दी ह हर एक बच्चे को सनहे की शक्ती ने ही बाप का बनाया। यह सनहे की शक्ती सब सहज कर देती है। जब सनहे में समा जाते हो तो कोई भी परिस्थिती सहज अनुभव करते हो। बाप दादा भी कहते हैं सदा सनहे के सागर में समाय रहो। सनहे छत्र चाया है जिस छत्र चाया के अंदर कोई माया की परचाई भी नहीं पड़ सकती। सहज माया जीत बन जाते हो। जो निरंतर सनहे में रहता है उसको किसी भी बात की मेहनत नहीं करनी पड़ती है। सनहे सहज बाप समान बना देता है। सनहे के पीछे कुछ भी समर्पित करना सहज होता है। तो आज भी अम्रित विले से हर एक बच्चे ने सनहे की माला बाप को डाली और बाप ने भी सनही बच्चों को सनहे की माला डाली। जैसे इस विशे स्मृती दिवस में अर्थात सनहे के दिन में सनहे में समाये रहे ऐसे ही सदा समाये रहो तो मेहनत का पुरुशार्थ करना नहीं पड़ेगा एक है सनहे के सागर में समाना और दूसरा है सनहे के सागर में थोड़े समय के लिए डुब की लगाना तो कई बच्चे समाये हुए नहीं रहते हैं जल्दी से बाहर निकलाते हैं इसलिए सहज मुश्किल हो जाता है तो समाना आता है समाने में ही मजा है ब्रह्मा बाप ने सदा बाप का सनहे दिल में समाया इसका यादगार कलकत्ता में दिखाया है गंगा सागर में समाती है अब बाप दादा सभी बच्चों से यही चाहते हैं कि बाप के प्यार का सबूत समान बनने का दिखाओ सदा संकल्प में समर्थ हो अब व्यर्थ का समापती समारहो मनाओ क्योंकि व्यर्थ समर्थ बनने नहीं देगा और जब तक आप निमित बने हुए बच्चे सदा समर्थ नहीं बने हैं, तो विश्व की आत्माओं को समर्थी कैसे दिलाएंगे? सर्व आत्माओं शक्तियों से बिलकुल खाली हो, शक्तियों की भिखारी बन चुकी हैं, ऐसी भिखारी आत्माओं को हे समर्थ आत्माओं इस भिखारी पन से मुक्त करो आत्माई आप समर्थ आत्माओं को पुकार रही है हे मुक्तिदाता के बच्चे मास्टर मुक्तिदाता हमें मुक्ति दो क्या यह आवाज आपके कानों में नहीं पड़ता सुनने नहीं आता अब तक अपने को ही मुक्त करने में बिजी हैं क्या? विश्व की आत्माओं को बेहद स्वरूप से मास्टर मुक्ती दाता बनने से स्वियम की छोटी-छोटी बातों से स्वते ही मुक्त हो जाएंगे अब समय है कि आत्माओं की पुकार सुनो पुकार सुनने आती है या नहीं आती है परेशान आत्माओं को सुक शान्ति की अंजली दो यही है ब्रहमा बाप को follow करना आज विशेस ब्रहमा बाप को याद ज्यादा किया न? ब्रहमा बाप ने भी सभी बच्चों को स्मृती और समर्थी स्वरूप से याद किया कई बच्चों ने ब्रह्मा बाप से रूह रिहान करते मीठा मीठा उलहेना भी दिया कि आप इतना जल्दी क्यों चले गए और दूसरा उलहना दिया कि हम सब बच्चों से छुट्टी लेकर क्यों नहीं गए तो ब्रह्मा बाप ने बोला कि मैंने भी शिव बाप से पूछा कि हमें अचानक क्यों बुला लिया तो बाप ने बोला अगर आपको कहते कि छुट्टी लेकर आओ तो किया आप बच्चों को छोड़ सकते थे या बच्चे आपको छोड़ सकते थे आप अरजुन का तो यही यादगार है कि अंत में नश्टो मोहा स्मृती स्वरूप ही रहे हैं तो ब्रह्मा बाप मुस्कुराए और बोले कि यह तो कमाल थी जो बच्चों ने भी नहीं समझा कि जा रहे हैं और ब्रह्मा बाप ने भी नहीं समझा जा रहा हूं सामने होते भी दोनों तरफ चुप क्योंकि समय प्रमान संशोज फादर का पार्ट ड्रामा की नूंद थी। इसको कहते हैं वहा ड्रामा वहा। सेवा का परिवर्तन नूंधा हुआ था। ब्रह्मा बाप को बच्चों का बैकबोन बनना था। तो अव्यक्त रूप में फास्ट सेवा का पार्ट बजाना ही विशेस आज डबल विदेशियों ने बहुत मीठे मीठे उलहने दिये हैं। डबल फोरिनर्स ने उलहने दिये। डबल फोरिनर्स ने ब्रह्मा बाप को बोला सिर्फ दो तीन साल आप रुक जाते तो हम देख तो लेते। तो ब्रह्मा बाप ने हसी में बोला हसी की तो ड् करो ड्रामा ने ऐसा क्यों किया लेकिन यह लास्ट सो फास्ट का एक्जाम्पल बनना ही था चाहे भारत में चाहे विदेश में इसलिए भी लास्ट सो फास्ट का प्रत्यक्ष सबूत दिखाओ जैसे आज समर्थ दिवस मनाया ऐसे ही अब हर दिन समर्थ दिवस हो किसी भी प् में शिक्षा दी, निराकारी, निर्विकारी और निरहंकारी, इन तीन शब्दों के शिक्षा स्वरूप बनो, मनसा में निराकारी, वाचा में निरहंकारी, कर्मना में निर्विकारी, सेकेंड में साकार स्वरूप में आओ, और सेकेंड में निराकारी स्वरूप में स्थित् अभ्यास सारे दिन में बार बार करो। ऐसे नहीं सिर्फ याद में बैठने के टाइम निराकारी स्टेज में सित रहो लेकिन बीच बीच में समय निकाल इस देहे भान से न्यारे निराकारी आत्मा स्वरूप में सित होने का अभ्यास करो। निराकारी स्थिती करावनहार स्थिती है, करमेंद्रिया करनहार है, आत्मा करावनहार है, तो निराकारी आत्म स्थिती से निराकारी बाप स्वते ही याद आता है, जैसे बाप करावनहार है, ऐसे मैं आत्मा भी करावनहार हूँ, इसलिए कर्म के बंधन में बंधेंगे नही न्यारे रहेंगे क्योंकि कर्म के बंधन में फसने से ही समस्याएं आती हैं सारे दिन में चेक करो करावन हार आत्मा बन कर्म करा रही हूँ अच्छा अभी मुक्ती दिलाने की मशीनरी तिवर करो अच्छा इस बारी जो इस कल्प में पहली बार आये हैं, वह हाथ उठाओ, तो नए नए आने वले बच्चों को बाप ददा विशेस याद प्यार दे रहे हैं, कि समय पर बाप को पहचान, बाप से वर्से के अधिकारी बन गए हैं, सदा अपने इस भाग्ये को याद रखना, कि हमने बाप को पहचान लिया, संकल्प की पैदाईस हैं, एक हैं डारेक्ट मुख दवारा वन्शावली, और दूसरे हैं संकल्प दवारा वन्शावली, तो संकल्प शक्ती बड़ी महान होती हैं, जैसे संकल्प शक्ती फास्ट हैं, ऐसे ही आपकी रचना, डबल फॉरिनर्स, फास्ट पुरुशार्थ, और fast प्रालब्द अनुभव करने वाले हैं इसलिए सारे ब्राह्मन परिवार में double foreigners double सिकी लधे हो भारत के भाई बहने आपको देख करके खुश होते हैं वह double foreigners, double foreigners को खुशी होती है ना कितनी खुशी है? बहुत है कोई ऐसी चीज ही नहीं है जिससे तुलना कर सके double foreign में भी सुन रहे हैं, देख भी रहे हैं अच्छा है, यह science के साधन आपको बेहद की सेवा करने में बहुत साथ देंगे और सहज सेवा कराएंगे आपकी सापना के connection से ही यह science की भी तिवरगती हुई है अच्छा, सभी पांडव समर्थ है ना, कम जोड तो नहीं, सब समर्थ है और शक्तियां समान बाप, शक्ति से ना हो शक्तियों की शक्ति माया जीत बनाने वाली है अच्छा, आज विशेश श्रिंगार करने वाले भी आए हैं कलकत्ता के भाई बेहने फूल लेकर आए हैं सब जगे फूलों से बहुत अच्छा श्रिंगार किया है बाबा कहते हैं ये भी सनही की निशानी है अच्छा है, अपना सनही का सबूत दिया अच्छा, टीचर्स हाथ उठाओ हर ग्रूप में टीचर्स बहुत आती है टीचर्स को चांस अच्छा मिल जाता है सेवा का प्रतिक्षफल मिल जाता है अच्छा है, अभी अपने फीचर्स दवारा सभी को फ्यूचर का साक्षत कार कराओ सुना क्या करना है? अच्छा, मधुबन वाले हाथ उठाओ बहुत अच्छा, मधुबन वालों को चांस बहुत मिलते हैं इसलिए बाप दादा कहते हैं मधुबन वाले रुहानी चांसलर्स चांसलर होना सेवा करनी पड़ेगी फिर भी सब को मधुबन निवासी राजी तो कर लेते हैं ना, इसलिए बाप ददा मधुबन वालों को कभी भूलते नहीं हैं, मधुबन निवासीों को खास याद करते हैं, मधुबन वालों को क्यों याद करते हैं क्योंकि मधुबन वाले बाप के प्यार में मैजोरिटी पा और जोन के सेवाधारी आए हैं बाबा कहते इंदोर जोन वाले हाथ उठाओ बहुत हैं अच्छा है सेवा करना अर्थात समीप आने का फल खाना सेवा का चांस लेणा अर्थात पुन्य जमा करना दुआएं जमा करना तो सभी सेवाधारियों ने अपना पुन्य का खाता जमा किया यह दुआएं वपुन्य एक्स्ट्रा लिफ्ट का काम करती है अच्छा, देश वविदेश जो दूर बैठे भी समीप है सभी बच्चों को बाप ददा सनहे के दिवस के रिटर्ण में पद्म गुणा सनहे का याद प्यार दे रहे हैं बाप ददा देखते हैं कि कहां क्या बज़ता है, कहां क्या टाइम होता है लेकिन जागती जोत अथक बन सुन रहे हैं और खुश हो रहे हैं बाप ददा बच्चों की खुशी देख रहे हैं बोलो, सभी खुशी में नाच रहे हुना, सभी कांध हिला रहे हैं, हाँ बाबा, जनक बच्ची भी बहुत मीठा मीठा मुस्कुरा रही है, वैसे तो सब बापको याद हैं, लेकिन कितनों का नाम ले, अनेक बच्चे हैं, इसलिए बाप ददा कहते हैं, हर एक बच्चा अप एक सेकेंड में निराकारी स्थिती में सित्त हो जाओ। बाप ददा ने ड्रिल कराई। लिविंग वेल्यूज की ट्रेनिंग चल रही है। बाबा कहते अच्छा सेवा का साधन है। लिविंग वेल्यू कराते कराते अपनी लवली लिविंग का अभ्यास बढ़ाती रहना। अच्छा बाप ददा आज एक बात गुलजार बच्ची को कह रहे थे। विशेस मुबारक दे रहे थे कि ब्रह्मातन की सेवा जैसे इस रत ने भी 33 वर्ष पूरे किये। यह भी ड्रामा में पार्ट है। बाप की मदद और बच्ची की हिम्मत। दोनों मिलकर पार्ट बज जाते हैं। आज के दिन बाप ने बच्चों को विशेस विश्व के सामने प्रत्यक्ष किया। बाप करावन हार बने और बच्चों को करन हार बनाया। अच्छा है। यह सने की लहर सभी को समा देती है। अच्छा शरीर को चलाने की विधी आ गई है ना। चलाते चलाते बाप समान अव्यक्त बन जाएंगी। सहज पुरुशार्थ है दुआएं। सारे दिन में कोई भी नराज नहीं हो। दुआएं मिले यह है फर्स्ट क्लास पुरुशार्थ। सहज भी है फर्स्ट भी है ठीक है ना। शरीर कैसे भी हो लेकिन आत्मा तो शक्तिशाली है ना। जो आप सभी बच्चों ने 14 वर्ष तपस्या की वह तपस्या का बल सेवा करा रहा है। अभी तो आपके बहुत साथी बन गए हैं अच्छे अच्छे सेवा के साथी हैं बस आपको देख कर खुश होते हैं यही बहुत है। वरिष्ट बड़े भाईयों से ड्रामा नुसार जो सेवा के प्लैन बनते हैं वह अच्छे बन रहे हैं और हर एक सदा संगठन में सनहेव दुआईं लेने के लिए बालक सो मालिक का पाठ पका कर एक दो को आगे बढ़ाते हुए एक दो के विचारों को भी सम्मान देते तो सफलता ही सफलता है सफलता तो होनी ही है लेकिन अभी जो निमित आत्माएं हैं उनों को विशेस सनहे के संबंद में लाना ये सब के पुरुशार्थ को तिवर बनाना है सनहे निस्वार्थ सनहे जहां निस्वार्थ सनहे है वह सम्मान देंगे भी और लेंगे भी वर्त इतमान समय सनहे की माला में सब को पिरोना यही विशेस आत्माओं का कार्य है और इससे ही सनहे संसकारों को परिवर्थन भी करा सकता है। ब्रह्मा बाप ने क्या किया स्नहे से अपना बनाया तो आज इसकी आवश्यक्ता है है ना ऐसे सोनिपत के लिए मिटिंग हो रही है वहाँ अनुभूती कराने के लिए साधनों का प्योग कैसे करें वह तो प्लैन बना रहे हैं हर एक के संकल्प विचारों को जो विशेस मैजोरिटी स्विकार करें वह बनाओ अनुभूती तब करा सकेंगे जब अनुभूती स्वरूप बनेंगे अच्छा वर्दान द्रिडता की शक्ती दवारा सफलता प्राप्त करने वाले त्रिकाल दर्शी आसन धारी आत्मा भवू सफलता है ही सिर्फ जैसा समय वैसी विधी से सिध्धी स्वरूप बनो कोई भी कर्म करने के पहले उसके आदी मध्यांत को सोच समझ कर कारे करो और कराओ अर्थात त्रिकाल दर्शी आसन धारी बनो तो अलबेलापन स्माप्त हो जाएगा संकल्प रूपी बीज शक्ति शाली द्रिडता संपन्न हो तो वाणी और कर्म में सहज सफलता है ही स्लोगन सदा संतुष्ट रहे सर्व को संतुष्ट करने वाले ही संतुष्ट मनी है अच्छा ओम शान्ती वह कौन सी विशेस्ता है जिसके सामने दुनिया के बहुत बड़े महान व्यक्ति भी अपना सिर जुका देते हैं आईए सुनते हैं आज के ज्यानमोती में अच्छा